बहुत ही सुपर है, वन ऑफ my favourite है ये। ये कम से कम आपको 10 इंच का कॉडेक्स है। हार्ड वर्क आप पूरा देख सकता है जो मैंने कितना साल में इसको सभी रेडी किया। बहुत टाइम लगता है Arabicum का पीछे। और फ्लावरिंग आने के लिए अभी रेडी हो रहा है। फ्लावर आ गया तो पॉलिनेट करूँगा। पॉलिनेट करने का बाद सीड सेट हो गया तो 100% सीड तो आपको मैं देने वाला हूँ इसका सीड। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नया वीडियो लेके सभी लोग को स्वागत करता हूँ। आज का जो टॉपिक है वो Arabicum mother plant के ऊपर है। मैं एक बार इसको अपरूट करके मैं दिखा दिया था। जो ये वैरायटी है ना, ये MKMK का ड्रॉफ वैरायटी है। मैं इसको रिपोर्टिंग कर दिया, इसमें अच्छा रिजल्ट आ रहा है, पूरा ग्रोथ भी आ रहा है। और इसके बाद जो है वो KHZ है। KHZ का ये भी ड्राफ्ट वैरायटी है, इसमें भी अच्छा ग्रोथ स्टार्ट हो गया। या ये भी अच्छा आपको देख सकता है कि कॉडेक्स भी बहुत बढ़िया है। और नेक्स्ट है कि नागापाया। ये नागापाया का अभी ग्रोथ है, थोड़ा डॉर्मेंसी में चला गया था, अभी ग्रोथ स्टार्ट हो गया। बट ये भी बहुत अच्छा वैरायटी है मेरा, सुपर है, बहुत ही सुपर है। और ये जो है बिग एफ बहुत ही सुपर है, वन ऑफ my favourite है ये। ये कम से कम आपको 10 इंच का कॉडेक्स है, 10 इंच मिनिमम रहेगा, मिनिमम 10 इंच रहेगा। जो ये कवर का जो विड्थ है ये 14 इंच का है। ये देख लो इधर ही 4 इंच का जो है। और नेक्स्ट है EBA emerald big arm है। जैसा नाम जैसा ही है, बिग आर्म बोलता है ना, जो बिग हाथ बोलता है, बिग आर्म ऐसा होता है। बहुत ही सुपर है, बहुत ही सुपर है। इसका भी बहुत रेयर है ये सभी मिलने के लिए, जो ये क्वालिटी और इसका सीड सभी मिलना भी बहुत ही रेयर है। और नेक्स्ट है कि ये गॉडजी इंटू ब्लैक हॉक है। इसका थोड़ा डैमेज हुआ था, जो रूट रॉट सभी में हो रहा था, बट रेडी हो रहा है, सभी रेडी हो रहा है। आपको लीफ भी देख सकता है, बहुत अच्छा लीफ भी आ रहा है इसमें। और नेक्स्ट में जाएगा ये नागापाया, सॉरी ये रेड ब्रासलेट है। थोड़ा रेड देख रहा है ना आप, देख लो, ये भी सुपर है, बहुत ही सुपर है। इसका कॉडेक्स भी मस्त है, इसका भी बहुत ही अच्छा ग्रोथ है। मेरा पुराना प्लांट्स है ये, मिनिमम 8 साल का ऊपर का प्लांट्स है सभी। और नेक्स्ट EB है, मैं इसको थोड़ा इससे दिखाएगा। EB emerald bracelet है, ये भी सुपर है। देखो इतना बड़ा कॉडेक्स आपको देख सकते हैं कि मेरा हाथ का भी नहीं हो रहा है, इतना बड़ा कॉडेक्स है इसका। और नेक्स्ट है कि जो PBN black variety, PBN का ब्लैक वैरायटी है। देखो सभी अलग अलग है। मेरा हार्ड वर्क आप पूरा देख सकता है जो मैंने कितना साल में इसको सभी रेडी किया। बहुत टाइम लगता है Arabicum का पीछे। और नेक्स्ट है कि EC है, क्राउन है। देखो जैसा नाम है ऐसा वैरायटी है। क्राउन देख लो आप, पूरा सुपर क्राउन जैसा एक क्राउन का जो लुक होता है ना, ऐसा ही होता है। क्राउन का जो लुक सिमिलर होता है। इधर जो ये बर्निंग नहीं है, जो ये को लाइट दिख रहा है ना, ये सनलाइट में थोड़ा इसका कलर चेंज होता है। बट देखो इस स्टेम में डार्कनेस आ रहा है, बट इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है ये प्लांट में। ये मेरा वन ऑफ my best है। ये वैंग चड्डा वैरायटी है। इसका आपको देख सकता है, देख लो बहुत ही सुपर ग्रोथ है। पता नहीं किधर से इसका जो ब्रांचेस आ रहा है, सभी मैं दिखाता हूँ। इसका सब फ्लावरिंग आने के लिए अभी रेडी हो रहा है। फ्लावर आ गया तो पॉलिनेट करूँगा। पॉलिनेट करने का बाद सीड सेट हो गया तो 100% सीड तो आपको मैं देने वाला हूँ। इसका सीड मैं गिव अवे भी करता हूँ अगर आ गया तो। जो ये है, ये नागापाया भी है। नागापाया का जो नया वैरायटी है F1 नागापाया है, ये भी सुपर है, सुपर क्वालिटी है। मैं पूरा इसका जो हर दिन इसके पीछे रहता हूँ। पॉलिनेशन भी किया हूँ मैं, पता नहीं इसमें ये सीड पॉट सेट होगा मेरे हिसाब से है, ये भी सेट होगा है, बट जो बाकी दूसरा ये नहीं होगा। और ये भी वैंग चड्डा का जो सेकंड क्वालिटी है, चेंज है, थोड़ा गॉर्जिक का क्रॉस हुआ है, बट ये भी अच्छा ग्रोथ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं इसको रखा हूँ फ्लावर के लिए, अगर आ गया तो अच्छा है, आने की संभावना है क्योंकि तो पूरा लीफ तो पूरा रेडी हो गया है इसका। और इसका जो नेक्स्ट वैरायटी, ये भी एक वैंग चड्डा का जो क्रॉस वैरायटी है। इसका देखो ये इसको बोलता है कॉम्पैक्टनेस। ये चीज़ पूरा कॉम्पैक्टनेस होता है। सभी बहुत डिफ़िकल्ट है फ्रेंड्स इसको maintain करना, देखना। इतना प्लांट है, एक एक दिन में एक एक को प्लांट को जो जैसा जैसा उसको देखना थोड़ा डिफ़िकल्ट है। हाँ, ये गोल्डन बेल है, आपको देख सकते हैं गोल्डन बेल है। गोल्डन बेल का जो पहले वैरायटी था, ऐसे कि जो पहले गोल्डन बेल क्या था, गोल्डन क्राउन, गोल्डन ट्रंक होता है ना, ऐसा ऐसा कि गोल्ड, जो गोल्ड कॉडेक्स पूरा गोल्ड होता है, बट ज़्यादा गोल्ड नहीं है इसका, फिर भी ओके है। और उसके बाद जो नेक्स्ट वैरायटी आ रहा है ये गोल्डन ट्रंक है। आपको इसमें दिख सकता है कि गोल्ड क्या होता है, पूरा गोल्ड है इसका ट्रंक। बट ये प्लांट को maintain करना बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही मुश्किल है गोल्ड, क्योंकि तो फोटोसिंथेसिस बहुत कम होता है इसमें, कभी भी रॉट होने का चांसेस रहता है। देख लो इसमें जो ज़्यादा गोल्ड है उधर जो अभी इसका बाहर आ रहा है, जो शूट्स, नया शूट्स इधर अभी आ रहा है।
और ये गॉडजी है, जो वो फर्स्ट गॉडजी आया था, जो इंडिया में फर्स्ट गॉडजी आया था, उसका सीड से मैं लिया हूँ, सीड से मैं ग्रो किया हूँ। अच्छा है ये भी, अच्छा अच्छा ब्लूमिंग है, बहुत अच्छा ब्लूमिंग आ रहा है। ऐसा कि सीड पॉड कुछ भी नहीं आ रहा है, बहुत ही ट्राई किया था, एक तो सेट हो गया मेरे हिसाब से तो, यस इसमें तो एक सेट हो गया है, एक सेट हो गया है, बाकी सब पता नहीं। बहुत फ्लावर्स आया था इसमें। ये मेरा EB है, ब्रासलेट, इमराल्ड ब्रासलेट है, बहुत ही सुपर है, बहुत ही कॉम्पैक्ट है। और जो last but not the least, ये जेड बेल वैरायटी है। जेड बेल बहुत ही सुपर है। इसका सभी सीड मिलना और ये वैरायटी मिलना बहुत ही मुश्किल है। इसको जो तैयार करने के लिए भी बहुत मेहनत है इसका पीछे। ओके फ्रेंड्स, अगर इस प्लांट के ऊपर कोई डाउट हो तो बता देना, मेंटेनेंस और इसका जो लुक होता है सभी आप मेरे को बता देना, डाउट हुआ तो क्लियर कर लूँगा। collection बहुत है बट मेंटेनेंस उसका भी बहुत ज़्यादा है। collection इजी नहीं होता है, collection भी डिफ़िकल्ट होता है, मेंटेनेंस भी उतना भी डिफ़िकल्ट हो जाता है, इसलिए बता रहा हूँ। और इस क्वालिटी का सीडलिंग्स मेरे पास अवेलेबल है, अगर किसी को सीडलिंग्स चाहिए तो मेरे को इंस्टाग्राम में मैसेज कर लेना। मैं यूट्यूब में फ़ोन नंबर नहीं दे रहा हूँ क्योंकि तो बहुत मेरे को कॉल्स उठाना वो सभी हो जाता है, इसलिए बता रहा हूँ। मैं इंस्टाग्राम में आ जाओ, मैं आपको नंबर दे दूँगा, मेरा व्हाट्सअप नंबर दे दूँगा, आपको पूरा का पूरा सभी इन्फॉर्मेशन या फ़ोन कॉल्स जो टाइमिंग मैं आपको बोलता हूँ आप मेरे को फ़ोन कर लेना। ओके फ्रेंड्स, मेरा वीडियो ख़त्म करने वाला हूँ। Thank you, take care.